मकर संक्रांति आ रही है और देश भर में अलग अलग नाम से मकर संक्रांति मनाया जाता है और इस दिन तिल का हर कहीं इस्तेमाल किया जाता है। तो आज मैं तिल से दो अलग तरीके के लड्डू बनाऊँगी और दोनों ही लड्डू बहुत ही टेस्टी है, बनाना काफ़ी आसान है। बहुत ही ईजी से स्टेप्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिससे एक बार में ही हर कोई बना सकता है। तो लड्डू बनाने से पहले चलिए मेजरमेंट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप भर के तिल लिया है और इसे हम डालते हैं बोल में। तो यहाँ पे मैंने दो कप तिल बोल में डाल दिया है और ग्राम्स में देखिए तो यहाँ पे मैंने तीन सौ ग्राम सफ़ेद तिल लिया है। और चलिए अब इसे हमें भुनना है। तो भुनने के लिए इसे हम डालते हैं पैन में और लगभग पाँच से सात मिनट तक ही इसे हम भुनेंगे। भुनते समय ये ध्यान रखना है कि इसे लो फ्लेम पर रखकर भुनना है, हाई फ्लेम पर नहीं भुनना है, नहीं तो ये बहुत जल्दी लाल हो जाएँगे, ब्राउन कलर के हो जाएँगे और फिर टेस्ट में कड़वे लगेंगे। और भुनते समय लगातार चलाते रहिए, नहीं तो जो तिल है ना बहुत जल्दी जल जाता है। और लगातार चलाने से क्या होगा कि रोस्टिंग जो है इवनली होती है। अब भुनने से क्या होता है कि तिल के अंदर जो नमी है वो भी ख़त्म हो जाती है और जो इसका नटी फ्लेवर होता है ना वो भी काफ़ी उभर कर आता है और साथ में हमारे लड्डू की भी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है, इसलिए इसे आप पाँच से सात मिनट के लिए ज़रूर भुनिए। अब भुनते समय हमें इसका कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा ही भुनना है। अब यहाँ पे देखिए पाँच से सात मिनट में तिल जो है बहुत अच्छे से भुन गया, आप देख रहे हैं ना कलर चेंज नहीं हुआ है। तो अब हमें करना क्या है कि इसे तुरंत ही हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं, इसे पैन में नहीं छोड़ना है, नहीं तो पैन गर्म है, तिल नीचे की तरफ से जल जाएगा। और बड़े प्लेट में ट्रांसफ़र करने के बाद इसे हम पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए रख देंगे। और ठंडा होने के बाद ये जो तिल है ना और भी क्रंची हो जाता है। अब चलिए हम इसके लड्डू बनाने हैं। तो लड्डू बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है देसी गुड़। अब इसे भी हम वज़न करके देख लेते हैं कि कितना मैंने गुड़ लिया है, क्योंकि यहाँ पे मेजरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे मैंने 300 ग्राम गुड़ लिया है, यानी कि जितना तिल है उतना ही हमें यहाँ पे गुड़ लेना है। और अब इसे हम रफली चॉप कर लेते हैं। चॉप करने से क्या होता है कि गुड़ जो है बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है, टाइम नहीं लगता है। आप यहाँ पे गुड़ की क्वांटिटी 50 ग्राम के लगभग बढ़ा सकते हैं अगर ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट है। तो अगर आपके पास घर में वेइंग स्केल नहीं है, मेजरमेंट में दिक्कत हो रही है, तो आपको जितना क्वांटिटी बनाना हो उस हिसाब से बाज़ार से एग्जैक्ट मेजरमेंट लेकर आप बना सकते हैं। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही और भी मज़ेदार और easy recipes को देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब यहाँ पे गुड़ को भी रफली चॉप करके रेडी कर लिया है और चलिए अब इसे भी हमें कुक करना है। तो कुक करने के लिए हम पैन में डालते हैं दो चम्मच घी। घी डालने से अच्छा स्वाद तो आता ही है, साथ में गुड़ को मेल्ट करने में भी काफ़ी आसानी होती है। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा घी डालने के बाद अब इसमें हम डालते हैं चॉप किए हुए गुड़ और इसे हम मीडियम लो फ्लेम पर रखकर कंटिन्यूस चलाते हुए पकाएंगे। बस यहाँ पे ही बहुत लोगों के साथ गड़बड़ी हो जाती है, कभी तो गुड़ ज़्यादा पक जाता है जिससे कि हमारे जो लड्डू हैं बहुत हार्ड हो जाते हैं, और कभी गुड़ जो है कम पकता है जिससे कि हमारे लड्डू जो है शेप होल्ड नहीं करते हैं, बिल्कुल फैल जाते हैं और काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं। तो यहाँ पर मैं एक छोटी सी ट्रिक आपको बताऊंगी जिससे कि आपके लड्डू भी बिल्कुल मेरी तरह हमेशा परफेक्ट ही बनेंगे।
अगर आप मुझसे कुकिंग सीखना चाहते हैं तो मेरे बहुत सारे कोर्सेज हैं जो कि बहुत ही कम प्राइस में हैं, तो इसके लिए आप मेरे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
अब यहाँ पे गुड़ जो है ना बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो गया है।
लेकिन अभी भी ये अच्छे से पका नहीं है। कैसे चेक करना है ये मैं आपको आगे दिखाती हूँ, लेकिन इसे हम दो मिनट के लिए और पकाएंगे। ठंड में गुड़ खाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं और शुगर से कई गुना ज़्यादा ये बेहतर भी होता है। तो बस दो मिनट हो गया इसे कुक करते हुए और आप देख रहे हैं ना ऊपर की तरफ से काफ़ी झागदार हो गया है। तो इस समय हम यहाँ पे वाटर टेस्टिंग करते हैं, यानी कि पानी में हम थोड़ा सा पोर्शन डालते हैं गुड़ का। और ये देखिए जब हम हाथ में ले रहे हैं तो इस तरीके से बिल्कुल बॉल की तरह बन रहा है, यानी कि जब ये सॉफ्ट होता है बॉल की तरह नहीं बन रहा है, स्ट्रेची होता है, इसका मतलब कुक नहीं हुआ है। लेकिन ये देखिए बिल्कुल बॉल की तरह बन रहा है। यहाँ पे मैं आपको बिल्कुल क्लियरली दिखा रही हूँ कि बिल्कुल बॉल की तरह हो गया है। और जब हम इस तरीके से इसे बोल में डाल रहे हैं तो हल्का सा क्रंची साउंड आ रहा है। इस मतलब यहाँ पे गुड़ जो है सॉफ्ट है लेकिन हल्का सा साउंड क्रंची है। ऐसा ना हो कि गुड़ जो है पूरा हार्ड हो जाए तो हमारे लड्डू जो है हार्ड हो जाएंगे। तो बस यहाँ पे हमारा गुड़ रेडी हो गया है। अब हम फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसी समय हम डालते हैं इसमें भुना हुआ तिल। जब भी आप तिल डालें ये ध्यान रखें कि तिल पूरी तरीके से ठंडा होना चाहिए और तुरंत ही इसे हम मिक्स करेंगे, बिल्कुल भी वेट नहीं करना है। यहाँ पे मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा इलायची पाउडर फ्लेवर के लिए, जिससे कि टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो एक चम्मच हम इलायची पाउडर डाल के इसे फिर से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे आपको दिखाने के लिए थोड़ा सा मिक्सचर जो है ड्राई हो गया है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसके भी हम आसानी से लड्डू बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम बिल्कुल भी वेट नहीं करेंगे। हाथों में हल्का सा पानी लगाते हैं ताकि लड्डू बनाते समय हाथ जलेगा नहीं और बहुत ही आसानी से लड्डू बन जाएंगे। और थोड़ा सा पोर्शन लेके इस तरीके से प्रेस करते हुए हम लड्डू बनाएंगे। मैं यहाँ पे आपको एक टिप देती हूँ, अगर गुड़ मिक्स करने के बाद जो है मिक्सचर थोड़ा सा ड्राई हो गया है तो इसमें आप एक से दो चम्मच पानी डाल के थोड़ा सा कुक कर लेंगे ना तो ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। उसके बाद इसके लड्डू आप बना सकते हैं। अब यहाँ पे तिल और गुड़ का जो मिक्सचर है थोड़ा सा ड्राई है, लेकिन यहाँ पे हल्का सा प्रेस करते हुए ये देखिए लड्डू बन जा रहे हैं। ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं बनेगा, मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। और बहुत ही परफेक्टली ये देखिए मैंने इतने सारे लड्डू बना के रेडी कर लिए हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे अकेले बना रही थी और फर्स्ट टाइम भी मैंने ट्राई किया था तो लड्डू बने तो बहुत ही परफेक्ट, लेकिन यहाँ पे जो मिक्सचर है ना ये थोड़ा सा ड्राई हो गया। तो इसमें हम एक से दो चम्मच पानी डाल के कुक करेंगे तो ये मिक्सचर ठीक हो जाएगा, लड्डू बन जाएंगे। लेकिन मैं इसे ऐसे ही छोड़ रही हूँ क्योंकि आगे हम दूसरा लड्डू भी बनाएंगे, वो बहुत ही ईजी है बनाना। तो उसमें इस मिक्सचर का कैसे मैं यूज़ करूँगी ये आपको दिखाऊंगी। तो ये बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं है, इसका हम बहुत ही आसानी से यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारे बहुत ही परफेक्ट ये देखिए लड्डू बन के रेडी हो गए हैं। इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा और मुझे यकीन है कि आपके भी लड्डू बिल्कुल मेरी तरह ऐसे ही परफेक्ट बनेंगे। अब चलिए बहुत ही ईजी वे में हम दूसरा लड्डू बनाते हैं, जिसे बनाने के लिए कोई भी चाशनी नहीं बनानी है, बहुत ही सिंपल सा तरीका है, इसे तो हर कोई बना सकता है। तो इसे बनाने के लिए लेते हैं पैन और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा मूंगफली। मूंगफली को हम यहाँ पे हम ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। ये वाला जो लड्डू बनाएंगे इसमें थोड़ा सा मूंगफली डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो बस सिंपली हमें तीन से चार मिनट तक कंटिन्यूस चलाते हुए इसे हल्का सा भुनना है। बाज़ार में भुनी हुई मूंगफली भी मिलती है जिसके छिलके उतरे हुए होते हैं, तो आप वो भी ले सकते हैं। और अगर आपके पास कच्ची मूंगफली है तो इस तरीके से थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लीजिए। तो बस थोड़ा सा भुनने के बाद अब इसे हम प्लेट में ट्रांसफ़र करते हैं और लेते हैं सेम पैन। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बादाम और साथ में हम डालते हैं थोड़े से काजू।
अब यहाँ पे रिच और नटी फ्लेवर देने के लिए मैंने बादाम और काजू लिए हैं। आप चाहें तो इन दोनों को स्किप कर सकते हैं, लेकिन टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। एक बार जो तरीका मैं बता रही हूँ उस तरीके से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो बस इसे हमें थोड़ा सा भुनना है। यहाँ पे थोड़ा सा भुनने के बाद अब इसी सेम पैन में हम डाल देते हैं सफ़ेद तिल, क्योंकि सफ़ेद तिल जल्दी भुन जाता है और बादाम और काजू को भुनने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए मैंने पहले बादाम काजू को थोड़ा सा भुन के रेडी कर लिया। अब इसी में सफ़ेद तिल डालकर भी हम चार से पाँच मिनट के लिए भुन लेंगे। तो यहाँ पे भुनने का तरीका सेम वैसे ही है जैसे मैंने पहले वाले लड्डू में भुन के तिल को रेडी किया था ना, बिल्कुल वैसे ही लो फ्लेम पर कंटिन्यूस चलाते हुए भुनना है। अब यहाँ पे तिल को भुनते हुए तीन से चार मिनट हो गया है, फ्लेम को बंद करते हैं और तुरंत ही इस मिक्सचर को अब हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं और इसे हम पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए रख देंगे। गरम-गरम इसे हमें नहीं यूज़ करना है। और जैसे ही हमारा ये तिल का मिक्सचर ठंडा हो जाएगा वैसे ही इसे हम जार में ट्रांसफ़र करते हैं, क्योंकि इसे हमें ग्राइंड करना है। तो सभी को जार में ट्रांसफ़र करने के बाद अब इसमें हम डालते हैं मूँगफली। तो यहाँ पे मूँगफली जो है बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो गई है। अब इसके हमें छिलके को उतार लेना है। इस लड्डू को बनाने के लिए हमें यहाँ पे मूँगफली के छिलके का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। तो बिल्कुल अच्छे से छिलके को उतारने के बाद अब ये जो मूँगफली है इसे हम डाल देते हैं सेम जार में और अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो बस मिक्सी को ऑन ऑफ करते हुए ही इसे हमें कुछ सेकेंड ही ग्राइंड करना है, क्योंकि तिल जो है बहुत जल्दी ग्राइंड हो जाता है। और यहाँ पे ये देखिए बिल्कुल दरदरा सा हमारा ये मिक्सचर बन के रेडी हो गया है। हमें बिल्कुल इसी तरीके से चाहिए, फाइन पाउडर बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो टेस्ट नहीं आएगा। अब यहाँ पे आधे मिक्सचर को मैंने बोल में ट्रांसफ़र कर दिया है और आधे का कैसे यूज़ करना है ये मैं आपको आगे दिखाती हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं जो बादाम के मोटे टुकड़े थे वो अच्छे से ग्राइंड नहीं हुए हैं, तो इसे इस तरीके से हम रफली चॉप कर लेते हैं, जिससे कि खाने में अच्छा सा क्रंच भी आएगा और टेस्टी भी लगेगा। अब यहाँ पे जो जार में बाकी बचा हुआ तिल का मिक्सचर है ना, अब इसमें हमें क्या करना है, इसमें हम डालेंगे गुड़। गुड़ को मैंने यहाँ पे बिल्कुल रफली चॉप कर लिया है। चॉप के हुए गुड़ को हम इस जार में डालते हैं। तो यहाँ पे इस रेसिपी सबसे खास बात यह है कि यहाँ पे गुड़ को पकाना बिल्कुल भी नहीं है, बस सिंपली जार में डाल देना है। और ये जो बचा हुआ तिल और गुड़ का मिक्सचर है जो कि मैंने पहले लड्डू बनाने के लिए किया था, ड्राई हो गया था, बस इसी तिल गुड़ के मिक्सचर का इस्तेमाल हम यहाँ पे करेंगे। तो इसे भी हम डाल देते हैं सेम जार में। तो सभी मिक्सचर को हम जार में डालने के बाद अब इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। इस समय जैसे ही हम गुड़ के साथ इसे ग्राइंड करेंगे ना, तो तिल में से तेल निकलेगा और गुड़ से बहुत अच्छी सी बाइंडिंग आएगी और बहुत बढ़िया से ये लड्डू आसानी से बन जाएगा। तो बस यहाँ पे मिक्सी चलाने के बाद अब इस मिक्सचर को हम बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब चलिए इसमें हम डाल देते हैं दरदरा वाला ड्राई मिक्सचर जो कि मैंने पहले ग्राइंड करके रखा हुआ था। और साथ ही में इसमें हम बाइंडिंग के लिए और टेस्ट के लिए थोड़ा सा घी डालेंगे। लगभग तीन से चार चम्मच घी डालते हैं। घी डालने से बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। और फिर इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा इलायची पाउडर और सभी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस इस लड्डू को बनाने के लिए हमें कुछ भी नहीं करना है, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा कुकिंग भी नहीं करनी है, ना ही चाशनी बनाना है और बिल्कुल बढ़िया से लड्डू हमारे बन के रेडी हो जाते हैं। तो यहाँ पे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम हाथ में इस तरीके से बांधेंगे तो ये देखिए बहुत ही परफेक्ट हमारा एक लड्डू बन के रेडी हो गया है।
अगर यहाँ पे मिक्सचर बन नहीं रहा है, लड्डू नहीं बन रहा है, टूट रहा है, तो यहाँ पे आप एक्स्ट्रा घी ऐड कर सकते हैं। जो भी रेशियो मैंने बताया है, जो भी मेजरमेंट मैंने बताया है लड्डू बनाने के लिए, उसमें जितनी भी मिठास है वो बिल्कुल परफेक्ट है। तो बिल्कुल अगर सेम मेजरमेंट से और सेम टिप्स को फॉलो करके आप लड्डू बनाएंगे तो दोनों ही लड्डू बहुत ही आसानी से बहुत ही परफेक्ट बनेंगे। और ये देखिए टोटल मिक्सचर से लगभग मैंने 18 से 20 लड्डू बना के रेडी कर लिए हैं। आप छोटे बड़े जिस भी साइज़ के लड्डू बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। और ये वाला लड्डू देखने में कितना अच्छा लग रहा है, ऊपर से जो नट्स वगैरह दिख रहे हैं ना, काफ़ी रिच और नटी सा इसका फ्लेवर है। दोनों ही लड्डू खाने में बहुत ही अमेजिंग है, बनाना बहुत ही आसान है, तो इसे आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपको कौन सा लड्डू सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम्म, अच्छी बनी है।
तो कैसी लगी रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में अच्छी बनी है ज़रूर लिखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इससे पहले मैंने बहुत ही टेस्टी ब्रेड से मिठाई बनाई थी, वो भी इंस्टेंट वे में, तो इसकी रेसिपी को आप यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।